नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं कि देखिए एक ऑक्सफैम की रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में कहा है कि इनइक्वालिटी जो लोगों को मार रही है, यानी कहें दुनिया भर में, भारत के अंदर ही नहीं, भारत के भी आंकड़े हैं इसके अंदर, ये कह रहे हैं कि दुनिया भर के अंदर असमानता बढ़ती जा रही है। असमानता बोले तो असमानता बोले तो अमीर और अमीर हो रहा है, गरीब और गरीब हो रहा है, ये जो अंतर है वो बढ़ता जा रहा है। केवल आर्थिक रूप से ही नहीं बल्कि जेंडर रूप से भी ये चीज़ें होती जा रही हैं। तो आज हम इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं और काफ़ी सारी चीज़ें आपको आश्चर्यचकित करने वाली मिलेंगी इस वीडियो के अंदर। ओके, तो वीडियो शुरू करने से पहले पहले बोल देते हैं कि देखिए वीडियो को लाइक करें तो लाइक तो बाद में कर दीजिए जब आपको पसंद आए, और सब्सक्राइब कर देना। अच्छा, हाल ही में Inequality Kills ये जो एक टाइटल है ये पेश किया है Oxfam Report ने, ठीक है। Oxfam Report ने ये पेश किया जिसमें बताया गया कि देखिए जो कोविड आया, कोविड के कारण चाहे भले आप वर्ल्ड के ऊपर बात कर लो, चाहे वो भारत के ऊपर बात कर लो, इस महामारी ने बहुत ज़्यादा बुरे प्रभाव डाले हैं लोगों की आमदनी के ऊपर। ये इस रिपोर्ट में बोला गया है। आपके सामने इमेज भी लिखी गई रखी गई है कि देखिए गरीब और गरीब हो रहा है, अमीर और अमीर हो रहे हैं। आप जानकर हैरानी होगी, आने वाले टाइम में, आने वाले टाइम क्या, आने वाले इसी वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कितने ज़्यादा अमीरों की संख्या हो गई है और कितनी ज़्यादा गरीबों की बढ़ गई है। आगे चलते हैं, देखिए अब बढ़ क्या रही है, अब यहाँ पर देख लीजिए बढ़ती असमानता। असमानता कहाँ बढ़ रही है, इसके परिणाम क्या है? देखिए वो भले ही इकोनॉमिक यानी आर्थिक रूप से हो, भले ही वो जेंडर के रूप से हो, भले ही वो नस्लीय हो, साथ ही साथ वो देशों के अंदर भी असमानताएं बढ़ती जा रही हैं। और महामारी के कारण देखिए, महामारी जब शुरू हुई ना, उसके बाद दुनिया के दस सबसे अमीर लोगों की जो संपत्ति है वो दो गुना हो गई। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया के दस सबसे अमीर लोगों की जो आमदनी है, जो संपत्ति है, वो दो गुना हो गई है। और कोविड नाइन्टीन के कारण 99% लोगों की आय में गिरावट आई है, इनकम में गिरावट आई है। असमानता हर चार सेकंड के अंदर कम से कम एक इंसान की मौत का कारण बन रही है। बहुत इंपॉर्टेंट एक रिपोर्ट है ये। अच्छा, आर्थिक असमानता देखते हैं। आर्थिक असमानता हो क्यों रही है, इकोनॉमिक वायलेंस क्यों क्यों हो रहा है ये सब चीजें? देखिए अगर कानून अमीरों के हिसाब से बनने लग जाएं, उनकी नीति, उन पॉलिसी जो है वो अमीरों के, जो सबसे शक्तिशाली लोग हैं उनके हिसाब से बनने लग जाएं, तो गरीब लोगों को मौका ही कहाँ मिलेगा यार। ऐसा ही हो रहा है, अमीरों के अकॉर्डिंग जो सबसे शक्तिशाली लोग हैं उनके अकॉर्डिंग जो है वो विकल्प या फिर कहें पॉलिसीज उनके अकॉर्डिंग बनाई जा रही हैं, जिससे गरीब लोगों को मौका नहीं मिलता है। चाहे वो महिला हो, चाहे लड़कियाँ हो, नस्लीय समूह हो, सबसे ज़्यादा प्रभावित यही हो रहे हैं। दूसरी बात यह है कि देखिए स्वास्थ्य देखभाल तक असमान पहुंच। अब होता है ना कि हर इंसान का अधिकार होता है कि वो अच्छी स्वास्थ्य ले, लेकिन अब आप जाते हो, आप देखते हो कि यार ये जो सुविधा है यार ये तो अमीर ही ले सकते हैं, तो उसको एक तरीके से अब देखा जाने लगा है कि यार ये सुविधा गरीब के बस की नहीं है, ये सुविधा तो अब अमीर ही लेगा। तो एक तरीके से स्वास्थ्य में भी जो मेडिकल सुविधाएं हैं उसके अंदर भी एक असमानता बढ़ती जा रही है, गरीबों के लिए अलग चीज़ें हो रही हैं और अमीरों के लिए अलग हो रही हैं।
लिंग आधारित हिंसा भी हो रही है, बोले तो पितृसत्ता, यानी होता है ना कि एक पर्टिकुलर लिंग की हमें जरूरत है या एक पर्टिकुलर जेंडर की जरूरत है, तो वहां पर उसी के अकॉर्डिंग काम किया जा रहा है। अब यहाँ पर गरीबी से प्रेरित, अब देखिए गरीबी से अभी हाल ही फिलहाल में सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट से कहा कि आप बताइए कि भारत में जो भूखमरी से यानी भूख से कितने लोगों की मौत हुई है, उसका रीज़न हमें मतलब उसके आंकड़े दीजिए। तो भारत सरकार ने कहा कि भूख से तो एक भी इंसान नहीं मरा है, लेकिन यहाँ पर ये कह रहे हैं कि भूख उनमें से कारण है जो गरीब, जिसमें गरीब मरते हैं, और इसका सामना हर दुनिया, इसका सामना हर दुनिया का जो देश, मतलब पूरी दुनिया में बहुत सारे जो लोग हैं इसका सामना कर रहे हैं। खैर उसके अलग से बात करेंगे भुखमरी का भारत में क्या हाल है, एक अलग से सेशन कर लेंगे उसके ऊपर। अब जलवायु परिवर्तन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि देखिए आप जानकर हैरान होंगे कि दुनिया के सबसे आप 20 सबसे अमीर अरबपति ले लीजिए, वो जितना CO2 निकाल रहे हैं ना, वो जितना CO2 निकाल रहे हैं वो आप बिलियंस, यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है बिलियन पुअरेस्ट पीपल, अब सबसे गरीब बिलियन पुअरेस्ट मतलब बहुत ज़्यादा गरीब, या मैं मतलब कि इतनी संख्या के अंदर ये जो गरीब लोग हैं इनके कंपैरिजन में सिर्फ कितने, सिर्फ 20 अमीर लोग, अगर ये CO2 निकाल रहे हैं वो इनसे 8000 गुना CO2 प्रोड्यूस कर रहे हैं ये अमीर लोग। तो ये कितना ज़्यादा गैप है, 8000 गुना ज़्यादा CO2 प्रोड्यूस कर रहे हैं और बावजूद हमें फिर ये पढ़ाया जाता है कि देखिए ये कम करिए वो कम करिए सारी चीज़ें, लेकिन एक्चुअल में कर कौन रहा है यहाँ पर। आगे चलते हैं। अब वैक्सीन का रंग भेद भी देखा जा रहा है। देखिए अमीरी के जो अमीर जो देश देश जो है ना वो फार्मास्यूटिकल जो अरबपति हैं उनका समर्थन तो कर ही रहे हैं, जिससे वो क्या कर रहे हैं कि अपनी जो अमीरी जो लोग हैं, अमीर जो लोग हैं, अपनी एक तरीके की आबादी है उनको वो बचा सकें। लेकिन इससे भी उनका ये नुकसान होगा क्योंकि अगर कहीं म्यूटेशन हो गया तो उनको खतरा हो जाएगा वहाँ पर। खैर लेकिन वैक्सीन के अंदर ये रंग भेद देखा जा रहा है, वो जमाखोरी कर रही है वैक्सीन की अपनी एक अमीरी अमीर लोगों को बचाने के लिए। खैर अब भारत के रिस्पेक्टिव में बात करते हैं। भारत में देखिए दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस इक्कीस, देखिए कोविड-19 से क्या हुआ है, जो स्वास्थ्य बजट है 2020-21 उसमें रिवाइज एस्टिमेट किया गया जिसमें बताया गया कि 10% की गिरावट आई है स्वास्थ्य बजट के अंदर। दूसरी बात, शिक्षा के लिए जितना बजट निर्धारित किया जाता है उसके अंदर 6% की कटौती कर दी गई। जो सामाजिक सुरक्षा योजनाएं होती हैं, सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स जो होती हैं, उसके अंदर उसको भी उसके बजट को कम करते हुए डेढ़ परसेंट से घटाकर उसको पॉइंट सिक्स परसेंट पर लेके आ गए हैं। अब यहाँ पर बढ़ती असमानताएं, देखिए भारत में भी असमानताएं बढ़ रही है, ऐसा नहीं कि भारत में नहीं बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक तो 2021 में, भारत की बात कर रहा हूँ, ये 84% जो परिवार हैं उनकी इनकम में गिरावट आई है। वहीं भारत के अंदर यही है 102 भारत के अंदर, भारत के अंदर 102 अरबपतियों की संख्या थी पहले, वो कितनी हो गई अब 142 हो गई, यानी अमीर तो और अमीर होता जा रहा है, 142 में पहुंच गए हैं। अमीरी का इजाफा देखिए, अमीरी का इजाफा ऐसा है कि भारतीय जो अमीर है ना, भारतीय अरबपति, उनकी संपत्ति इतनी थी 23.14 लाख करोड़ रुपए थी, बढ़कर कितनी हो गई 53.16 लाख हो गई, मतलब दो गुना से भी ज़्यादा उनकी संपत्ति बढ़ गई। वैश्विक यानी वर्ल्ड, वर्ल्ड लेवल पे बात करूं तो चीन और यूएसए के बाद भारत तीसरा ऐसा देश है जहां पर अरबपतियों की संख्या सबसे ज़्यादा है। भारत के अंदर 2021 में अरबपतियों की संख्या में 39% का इंक्रीमेंट हुआ है 2021 में। आप सोच के देखिए, जब यहाँ पर महामारी चल रही है उस दौरान इनकी इनकम में कितना परसेंट इजाफा हुआ है। अब भारत, अब ऑब्वियसली कहेंगे क्या कि भारत में गरीबी, अमीरी बढ़ रही है तो अच्छी बात है, लेकिन गरीबी की भी एक बार नजरिया डालिए और आपको जानकर हैरानी होगी कि अमीरी किस लेवल पर बढ़ रही है। भारत में कहा जा रहा है कि 2020 के आंकड़े का, यूएन के आंकड़े हैं ये, ये कह रहे हैं कि चार पॉइंट छह करोड़, चार पॉइंट छह करोड़ जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा गरीबी की हालत के अंदर हैं, बहुत ज़्यादा गरीब हैं ये। अब वैश्विक यूएन के आंकड़ों के अकॉर्डिंग है ये। अब यहाँ पर देखिए 2020 में जो संपत्ति के नीचे, देखिए मैं बताता हूँ, भारत के अंदर 100% लोग हैं, ठीक है, भारत के अंदर 100% लोग हैं, मानिए 100% लोगों में से सौ पर सौ रुपया भारत कमा रहा है, सौ रुपया भारत कमा रहा है, तो हर एक हिस्से में कितना आना चाहिए, एक इंसान के हिस्से में 1 रुपया आना चाहिए। लेकिन आप जानकर हैरान होंगे, इस 100% में से 50% जो नीचे के जो बॉटम के जो लोग हैं, उन पचास परसेंट के, पचास परसेंट के लिए इस 100 रुपये में सिर्फ 6 रुपया ही है उनके पास, बाकी सारा ऊपर अपर, अपर लेवल के लिए है। क्लियर यहाँ पे आप जानकर देखिए, 100 यहाँ पर लिखा हुआ है ना, 50% आबादी का हिस्सा सिर्फ मात्र 6% इनकम लेके बैठा है संपत्ति का, सिर्फ वो कितनी ज्यादा इनइक्वालिटी है। और भारत में बेरोजगारी बढ़ी रही है। अब यहाँ पर 2000 एक बहुत बड़ा झटका लगा है, लैंगिक समानता को भी झटका ही लगा है। जैसे कि क्या है, 2020 में, मतलब देखिए 2019 में जो महिलाएं कार्यरत थी उनकी जॉब छूटी, 2020 में उन, उन्होंने जो कुछ काम लगी, कुछ महिलाएं जो कार्यरत थी उन्होंने जो रुपया कमाया 2019 के मुकाबले में 2020 में उनको घाटा हुआ 59.11 लाख करोड़ रुपए का, ये घाटा हुआ है, यानी इतने रुपए कम कमाए हैं 2020 के अंदर। अब यहाँ पर भारत सरकार ने क्या किया, देखिए 2020 में इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए जो कॉर्पोरेट टैक्स है वो 30% से घटाकर 22% कर दिया, जिससे नुकसान हुआ था 1.5 लाख करोड़ का भारत के राजकोषीय को घाटा हुआ था। खैर ये सारी चीज़ें तो एक तरीके से देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट बढ़ाकर इकोनॉमी को तेज करने की बात की जा रही थी। और एक यहाँ पर ये दो चीज़ें मेरे को थोड़ी सी ऐसी अटपटी इसलिए लगी, देखिए असमान संघवाद है कि देख देश के संघीय ढांचे के बावजूद राजस्व संसाधन केंद्र के हाथों में ही केंद्रित है। एक तरीके से देखा जाए तो कह रहे हैं कि रुपया जो है वो सारा सेंटर ही अलॉट करती है, वो इसलिए क्योंकि जो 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 स्टेट होती हैं उनके पास ऐसे इक्विपमेंट या फिर कहीं ऐसा प्रशासन नहीं होता कि वो सही से चीज़ों को चला सके, इसलिए सेंटर अपने पास रखती है इस चीज़ को। क्लियर यहाँ पे। अब आगे की राह क्या है, आगे की राह ये है कि कि सभी, ये सबके लिए है, कोई भारत देश के लिए नहीं है, कि सभी देशों के लिए, कि सरकारों को महामारी से जो निपटने के लिए जो धनी जो लोग हैं, जो बहुत ज़्यादा धनी हो गए हैं, तो यहाँ पर इनके ऊपर टैक्स लगाए। दूसरी बात यह है कि वो एक तरीके की मेडिकल केयर जो है, मेडिकल सुविधाएं हैं, वो उनके ऊपर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करे। आने वाले टाइम में जो जो भविष्य है वहाँ पर अच्छी अच्छी चीज़ों के ऊपर इन्वेस्टमेंट किया जाए, जो वास्तव में एक बहुत बड़ी आपको रिटर्न दें, उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट किया जाए। दूसरी चीज़ कि जो एक इनइक्वालिटी जो आप बता रहे हैं ना कि अब यहाँ पर देखिए तीन बिलियन, तीन बिलियन महिलाएं ऐसी हैं, ये पूरे वर्ल्ड की रिपोर्ट है, जहां पर कानूनी तौर पर पुरुषों के पुरुषों के समान अगर मतलब कि एक समान नौकरी चुनने से रोका जाता है, या अगर पुरुष कोई नौकरी कर रहा है तो महिला उस नौकरी में नहीं आ सकती, उनको इस मतलब कि ऐसा करने से उनको रोका जा रहा है। पूरे विश्व के अंदर तीन बिलियन महिलाओं का ऐसा ये आंकड़ा निकाल के लेके आए हैं। तो इसको कम करना होगा, इसको रोकना होगा। इसके लिए आपको ऐसे कानून बनाने होंगे ताकि जो इनइक्वालिटी है, जेंडर इनइक्वालिटी, इसको ख़त्म किया जा सके। तो ये चीज़ें करनी होगी। क्लियर? आई होप सो आप लोगों को ये जेंडर इनइक्वालिटी वाला या जो असमानता हो रही है, चाहे वो इकोनॉमिक हो, चाहे वो जेंडर हो, चाहे वो किसी प्रकार की हो, आपको ये समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, साथ ही साथ तो और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। तो और आपको पीडीएफ मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो वहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई हो। Thank you for watching this video.